आइए आज आलू मटर की मतलब नए आलू की और फ्रेश मटर की कुछ अलग तरीके से सब्ज़ी बनाते हैं विथ हरा प्याज, spring onion के साथ। तो मैंने आलू को ऐसे चाकू से रब कर लिया था, उसके छिलके निकाल लिए, अब इसमें मैं होल कर रही हूँ। हर एक आलू में दो से तीन होल करके रखे हैं और इस होल करने का सीक्रेट मैं आपको बाद में बताऊँगी, वीडियो में अंत तक बने रहना ज़रूर से, तभी आपको समझ में आएगा। अब आलू भी हो गए हैं होल मतलब छेद, अब मैं उसे साइड में रख दिया पानी में डुबो के। अब यहाँ पे मैंने कट कर लिया एक बड़े साइज़ का प्याज और साथ में मैंने यहाँ पे हरा प्याज लिया यानी spring onion, उसका वाइट हिस्सा मैंने अलग कट किया और हरा वाला हिस्सा मैं उसे अलग कट के रखूँगी। ये भी मैं आपको बाद में बताऊँगी ऐसा मैंने क्यों किया। अब मैं यहाँ पे मुट्ठी भरे करीब पंद्रह से बीस लहसुन ले लिया है बड़े बड़े साइज़ का, उसे भी कट कर लूँगी अच्छे से। सब्जियाँ हमारी मतलब मसाले अच्छे से कट कर लेंगे, सब्जियाँ कट कर लेंगे। अब टमाटर मैंने यहाँ पे लिए अब देख रहे हो ना टमाटर भी मैंने कितने सारे लिए हैं। रफली चॉप करेंगे टमाटर को भी, कोई बारीक नहीं करना है। साथ ही हरा धनिया भी चॉप कर लेंगे, कट कर लेंगे। और मटर देखो आप, एक कटोरी मटर भर के लिया मैंने। सब्जियाँ हो गई हैं कट के रेडी। अब मैं गैस ऑन करूँगी, चढ़ाऊँगी इसमें कुकर। जी हाँ, ये सब्जी मैं कुकर में बनाऊँगी। कम टाइम, टेस्टी, मस्त, हेल्दी सब्जी बन के रेडी होगी। और मतलब आप देखते रहो और सीक्रेट भी इसके देखते रहो आप। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेसिक वाले मसाले, मतलब राई, जीरा और मेथी। ये सब मैं ऐसे डाल देती हूँ, कोई मेजरमेंट नहीं रखती हूँ कि आधा चम्मच, एक चम्मच, बस ऐसे डाल दिया तेल गर्म करके। सरसों का तेल लिया मैंने यहाँ पे और यहाँ पे डाल दिया मैंने अपना कटा हुआ खूब सारा लहसुन। लहसुन को अच्छे से भुनेंगे, मसालों का भुनना बहुत जरूरी है जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। ये चीज़ आप नोटिस करना, सब्जियाँ मसाले जितने अच्छे भुनेंगे सब्जी का टेस्ट उतना ही खुल के आएगा, उतना ही मतलब आप उंगलियाँ ही चाटते रह जाओगे। प्याज हमारी अच्छे से भुन चुकी है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे अपनी जो हरा प्याज लिया था ना, उसका व्हाइट वाला हिस्सा कट करके मैंने अलग रखा था, उसको यहाँ पे डालेंगे। अभी मैंने हरा पार्ट नहीं डाला है, सिर्फ व्हाइट वाला प्याज कट करके डाला है, व्हाइट वाला हिस्सा प्याज का। और साथ ही डाल देंगे यहाँ पे मटर, आलू और हल्दी और थोड़ा सा मतलब आधे चम्मच के करीब डाला है मैंने हींग पाउडर। इन सबको अच्छे से डाल के ना हम पका लेंगे, भुनेंगे मतलब जिससे हल्दी भी अच्छे से भुन जाए, तभी तो अच्छा कलर देगी हल्दी। अब ये जो हमारा मसाला है ना, यही है सीक्रेट स्वाद का। ये पाव भाजी मसाला अगर आप डालते हो ना, खासतौर से आलू और मटर की सब्जी में, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैं तो हर सब्जी में थोड़ा पाव भाजी मसाला डालती हूँ, आप भी ट्राई करके देखो, आपको समझ में आ जाएगा कि पाव भाजी मसाले का क्या जादू होता है। और साथ ही मैंने थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डाल दिया, करीब आधा चम्मच का आधा डाला है। और अब मैं यहाँ पे डाल दी हूँ उन मसालों को अच्छे से भुनने के बाद डाल दिया मैंने इसमें टमाटर, और टमाटर के साथ ही मैंने डाल दिया इसमें न कम न ज़्यादा स्वाद अनुसार नमक। इन सबको हम अच्छे से भूनेंगे तीन से चार मिनट के लिए, जब तक कि टमाटर हमारे सॉफ्ट ना हो जाएं। आप देख सकते हो टमाटर हो गए हैं सॉफ्ट। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, पानी भर के डाल देंगे जितनी हमें ग्रेवी रखनी है इसकी।
और इसको अच्छे से मिक्स करके कुकर बंद करके हम इसे पकाएँगे तीन सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पे, क्योंकि नया आलू है, पक तो जाएगा, लेकिन कई बार क्या होता है ना, नए आलू भी नहीं पकते, इसलिए मैं इसे तीन सीटी आने तक पकाऊँगी मीडियम फ्लेम पे। तो तीन सीटी आ चुकी थी, गैस मैंने ऑफ कर दी थी। अब इसका प्रेशर निकल गया है, हम अपने से प्रेशर नहीं निकालेंगे, इसे आराम से निकलने के लिए छोड़ देंगे। अब आप देखिए सब्जी का कलर कितना बढ़िया आया है। मैं यहाँ पे वापस से गैस ऑन कर दी हूँ और सब्जी को एक बार चला कर दे रही हूँ, मिक्स कर रही हूँ आपस में। और मैं यहाँ पे चेक कर लूँगी आलू पके हैं कि नहीं, है ना। तो आलू परफेक्ट पक चुके हैं। अब मैं यहाँ पे डालूंगी अपना वो जो मैंने अपना हरा प्याज कट करके रखा था ना, मैंने बोला था मैं लास्ट में बताऊंगी आपको। तो अपने कटे हुए हरे प्याज यहीं पे हमें डालना है, शुरुआत में नहीं डालना है। यहाँ पे डाल के बढ़िया अच्छा उबलने, मतलब जब खौलने लगेगी सब्जी ना, तब तक हम इसे पकाएंगे। अभी दो तीन उबाल आएंगे अच्छे से, उसके बाद हम इसमें हरा धनिया डाल के सब्जी को ट्रांसफर कर लेंगे एक अलग जार में। देखिए सब्जी अच्छे से खौल चुकी है। आप देख रहे हो ना कलर कितना बढ़िया आया है सब्जी का। मतलब कहते हैं पहले हम आंखों से खाते हैं, फिर बाद में हम खाते हैं, वैसे खाते हैं। तो खाना देखने में भी सुंदर होना चाहिए, टेस्ट भी अच्छा होना चाहिए। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलना, और मेरे पेज को फॉलो जरूर से कर देना, जिससे कि आपको मेरी नई नई recipe मिलती रहे। मिलती हूँ नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।